भाइयों और बहनों, AsliBanya आपका स्वागत करता है। हम आज आपके लिए लाए हैं जो फिशरी सेक्टर है, एक्वाकल्चर सेक्टर जिसे हम बोलते हैं, उससे एक स्टॉक जिसका नाम है Coastal Corporation Limited. ये बहुत ही अच्छा स्टॉक है, बेहतरीन स्टॉक है। और जो एक्वाकल्चर में पिछले साल आपने देखा कि जो अच्छा नहीं चल रहा था, श्रिम्प के प्राइस गिर गए थे, उसकी वजह से कंपनियों को मुनाफा कम हो रहा था, वो अब समाप्त हो चुका है और एक्वाकल्चर सेक्टर में धीरे धीरे सुधार हो रहा है। और इस कंपनी ने अपना कैपेक्स प्लान किया हुआ है, जो ये अपनी कैपेसिटी जो इसकी इस साल के अंत तक इसकी बढ़ जाएगी उस कैपेक्स की वजह से। ये है हमारा स्टैंडर्ड डिस्क्लेमर। ये जो हमने रिपोर्ट और, और ये वीडियो बनाया है, ये सिर्फ पढ़ाई के लिए बनाया है। कृपया इस वीडियो को स्टॉक मार्केट में निवेश करने के लिए इस्तेमाल ना करें। अगर आप इस स्टॉक में निवेश करना चाहते हैं तो सेबी द्वारा पंजीकृत इन्वेस्टमेंट एडवाइज़र से सलाह ज़रूर लें। Coastal Corporation Limited. Coastal Corporation Limited 1981 में स्थापित हुई कंपनी है। ये जो कंपनी है, इसका शुरुआत में काम ये था कि ये बोट्स को किराए पे लेती थी और उससे समुद्र में जाके मछलियाँ पकड़ती थी। अब पिछले 26 साल में इसने अपना बिजनेस चेंज किया है। अब ये श्रिम्प सेक्टर में आ गई हैं और shrimps को ये प्रोसेस करके बाहर के देशों में एक्सपोर्ट करती है। ये एक्सपोर्ट मतलब यूएस, यूरोप, बहुत सारे कंट्रीज़ में करती है, चाइना में, जो कि बड़ी मार्केट्स हैं। और इस कंपनी के पास यूएस में एक्सपोर्ट करने के लिए एफडीए सर्टिफिकेशन भी है, जो एक बहुत बड़ी बात है। अब आते हैं एक कंपनी के नतीजों पे। अगर आप देखेंगे तो कंपनी की जो सेल्स हैं, जो बिक्री है, वो बढ़ ही रही है पिछले, और अगर आप देखेंगे पिछले साल जो बिक्री है और जो मार्जिन्स हैं वो रिड्यूस हो गए थे, जो अब मार्जिन्स अब धीरे-धीरे बढ़ने शुरू हो गए हैं। दूसरी बात, अगर आप देखेंगे जो कंपनी के पूरे साल के जो नतीजे हैं, उसमें आप देखेंगे जो कंपनी की बिक्री है वो ऑलमोस्ट पिछले पाँच साल में तीन गुना हो गई है और जो कंपनी का प्रॉफिट है, मुनाफा है, वो आप देखेंगे तकरीबन तकरीबन चार गुना हो चुका है। अब आते हैं कैश फ्लो पे। कैश फ्लो मतलब नकदी प्रवाह। अगर आप देखेंगे कंपनी जो अपनी ऑपरेशनल एक्टिविटी है, जो काम कर रही है, उसे एक अच्छा कैश जनरेट कर रही है और उस कैश मतलब नकदी को वो नई कैपेसिटी लगाने में यूज़ कर रही है और जो लोन लिया हुआ है उस लोन को वापस कर रही है।
अब आते हैं केपेक्स पे। अगर आप देखेंगे कि कंपनी ने नया केपेक्स प्लान किया हुआ है जो इस साल के अंत तक चालू हो जाएगा। उसमें आप देखेंगे कंपनी एक नई यूनिट लगा रही है और एक सोलर प्लांट लगा रही है, तकरीबन तकरीबन इकसठ करोड़ रुपए खर्च कर। जो इसमें प्री प्रोसेसिंग यूनिट है उसमें सात करोड़ का खर्चा है, उससे जो इसकी कैपेसिटी है वो पंद्रह टन पर डे हो जाएगी। और जो नई प्रोसेसिंग यूनिट है उसमें उनतीस करोड़ का खर्चा है। और ये जो जो उनकी पहले प्लांट लगा हुआ उसी का विस्तार हुआ है और उससे पंद्रह टन की एडिशनल कैपेसिटी आ जाएगी पर डे की। तो अगर तकरीबन तकरीबन देखें तो तीस टन पर डे की कैपेसिटी हो जाएगी इस विस्तार के बाद। और सोलर पावर में इन्होंने पच्चीस करोड़ रुपए इन्वेस्ट किए हैं। और जो इनका मानना है कि जो बिजली ये सात आठ रुपये पर यूनिट अब ले रहे हैं, वो सोलर पावर यूनिट लगाने के बाद तीन चार रुपये पर यूनिट हो जाएगी और उससे इन्हें कुछ टैक्सेस में बचत भी हो। बहनों, अब देखते हैं इसके फ़ायदे और नुकसान पे। जो Coastal Corporation कंपनी है ये आपको हर साल लाभांश देती है। पिछले पाँच सालों से ये लगातार आपको लाभांश दे रही है। इसकी लाभांश की जो यील्ड है अगर आप देखें तो एक परसेंट है। कंपनी जिस एक्वाकल्चर सेक्टर में ऑपरेट करती है उसमें बहुत ही अच्छे विस्तार के प्रोस्पेक्ट्स हैं। तो अगर आप देखें कि ये मानना है कि ये इंडस्ट्री अगले पाँच सात साल में बहुत अच्छा करेगी और सरकार भी इस इंडस्ट्री के विस्तार के लिए बहुत पैसा खर्च कर रही है। और कंपनी को सोलर पावर लगाने से तकरीबन तकरीबन चार करोड़ रुपए सालाना की अतिरिक्त बचत होगी। अब नुकसान पे देखते हैं, जो श्रिम्प के प्राइस है ये ऊपर नीचे होते रहते हैं। अगर आप पिछले साल का देखें तो ये श्रिम्प के प्राइस बहुत ही गिर गए थे, जिससे कि कंपनियों का मुनाफा बहुत ही कम हो गया था। लेकिन इस साल ये देखेंगे ये अब बढ़ने शुरू हो गए हैं। बाकी प्रमोटर की जो होल्डिंग है कंपनी में वो तकरीबन तैंतीस परसेंट ही है। ये थोड़ी सी कम कम की जगह है कि, लेकिन अगर आप देखेंगे तो प्रमोटर अपनी होल्डिंग बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन वो बहुत ही कम है अभी। कंपनी का प्राइस देखेंगे तो कंपनी अभी आपको ये शेयर एक सौ पचानवे रुपये के आसपास मिल रहा है। ये अभी पिछले कुछ दिनों में थोड़ा बढ़ भी चुका है, बट ये चूँकि इस शेयर का वॉल्यूम बहुत ही कम कम है तो इसका प्राइस में उतार चढ़ाव दिन में देखने को मिलता है। इसका पी साढ़े चार है और जो पूरी कंपनी आपको 140 करोड़ रुपए में मिल रही है। अगर आप हिस्ट्री के हिसाब से देखें, मतलब दो तीन साल पहले का, तो इसका पी आपको बहुत ही कम मिलेगा। लेकिन उसका कारण ये था कि ये स्टॉक ट्रेड नहीं होता था। अगर आप देखेंगे तो डेली एक एक दो दो शेयर ही बिकवाली होते थे, इसलिए इसका पी बहुत लो था।
जो कॉम अगर आप इसके कॉम्पिटिटर्स देखेंगे जैसे avanti feeds और जो बहुत ही अच्छे स्टॉक्स हैं, उनका पीई सबका अभी 15 से 20 और अब तो 20 से भी ऊपर चला गया है। कंपनी 35 परसेंट से ऊपर का टैक्स देती है, जो कि अभी नई अनाउंसमेंट के बाद कंपनी का टैक्स 25 परसेंट पे आ जाएगा। हम जो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि कंपनी 2024-25 में 1200 करोड़ की बिक्री कर सकती है, वो इस पे डिपेंड करता है कि जो ये श्रिम्प के प्राइसेस हैं, भाव हैं, वो ठीक रहें और इंडस्ट्री में अगर इसमें पिछले साल की तरह अगर प्राइसेस गिर गए तो हो सकता है कि ये 1200 करोड़ का सेल्स ना कर पाए। जो कंपनी का मुनाफा है वो 90 करोड़ होगा और जो अर्निंग पर शेयर है, कमाई प्रति शेयर, वो तिरानवे रुपये होगी। अभी हम अपने फाइनल वर्डिक्ट पे आते हैं। Coastal corporation का प्राइस जो है वो चौदह सौ रुपये तक जा सकता है पी पंद्रह के पी पे, जो कि थोड़ा सा कंजर्वेटिव है। ये अभी के भाव से दस गुना की अपॉर्चुनिटी है पाँच साल के पर्सपेक्टिव से। इस शेयर में प्राइस गिरने की संभावना थोड़ी सी कम है, बट अगर श्रिम्प के भाव में उतार चढ़ाव होता है या बहुत ज़्यादा गिर सकते हैं तो ये शेयर का प्राइस गिर सकता है, तो कृपया इस बात को ध्यान में रखें। भाइयों और बहनों, ये था हमारा आज का यूट्यूब वीडियो। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो आप ये नीले कलर के एरो के निशान के नीचे लगे लिंक के नीचे क्लिक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद और सी you next time.